स्थान रेशाइब है direkt मैं इस बंस के सब्सक्राइब दो पॉइज़े भलगका अखी को तंगर करते हैं मैंने मिक्सर जार ले लिया है इसमें मैं एक कप दई डाल दूँगी इसमें मैं चीनी डाल दूँगी आपको जैसा मिठा लगे विसे डाल सकते हैं यहां मैंने बीट रूस का रस निकाल लिया है मैं यह दाल दूँगी अब मैं इसको ग्रेंड कर लूँगी मैंने इसको ग्रेंड कर लिया है अब मैं इसको सौफ करूँगी मैंसे एक मिक्सर जार ले लूँगी इसमें अब एक कप दई डाल दूँगी इसमें मैं चीनी डाल दूँगी थोड़े से काजू में डाल दूँगी एक समस्च चॉकलेट क्रीम डाल दूँगी मैं अब मैं इसको ग्रेंड कर लूँगी यह मेरे चॉकलेट लसी हो गया है मैंने ग्रेंड कर लिया है अब मैं इसको सौफ करूँगी कि मेंगर लशी बनाने के लिए मैंने एक कप दही लिया है यहां मैं कटे हुगी आम ले लूँगी यहां मैंने चीनी ले लिया है यहां मैं थोड़े से काजु रख लूँगे और इसको मैं ग्रैंड कर लूँगे यह मैंने गर लिया है अब मैं इसको सौफ करोंगी को हुआ प्लेन लशी कि दही लशी blev लूँगे के लिए मैंने एक कप दही लिया है इसको मैं कुछे निवन डाल दूँगी यहां मैंने एक कप चीनी लिया है जिसको यहां मैंने थोरे से काजु लिया है मैं यह भी डाल दूँगी उसके गाद मैं इसको ग्रेंड कर लूँगी मेरी प्लेन लासी तयार हो गई है अब मैं इसको ग्लास में सॉफ करूंगी अब मैं इसमें सब को मैं सॉफ करूंगी मैं डाल दूंगे सभी में और मैं सॉफ कर लूंगे देखिए फ्रेंग्स मैंने चार तरह से लसी बनाए है आप भी ऐसे करके बनाएए बहुत ही अच्छा होती टेस्टी लगा है मैंने सॉफ कर लिया है